साहिवाल वाकिये ने अरकान इसमली को एक कर दिया मुबयाना कारवाई के खिलाफ हम मवास तवज्जा दिलाओं नोटिसिस और करार दादें पंजाब इसमली में जमा करा दी मुसलिम लिग नून की जानिब से सानिय आशिक और पीपस पार्लिटी के पार्लिमानी लीडर सेद हसन मुर्तजा ने सानिय साहिवाल पर तवज्जा दिलाओं नोटिस जमा कराया मतन में कहा गया कियवान को बताया जाए कि सीटीडी ने जाली पुलिस मकाबला किया वाकिये में मुल्विस कितने एहलकारों के खलाब मुकदमा दर्ज हुआ मुसलिम लिग नून की रुकन उस्मा जाहिद बुखारी ने सानिय साहिवाल की शफाफ तहकीकात के लिए जोडिशर कमिशन तश्कील देने के मुतालबे की करारदाद जमा कराई तरिक इनसाफ की सिमाबिया ताहिड ने भी वाकिये की शदीद मजम्मत की और पुलिस के रवए बेतर करने के लिए खसूसी ट्रेनिंग कराने का मुतालबा किया खायसाब मैं आपसे यह जाना चाहरा हूँ कि सानिया साहिवाल जो है इस पे हकुमत की जानीब से अब तक जो भी एकदमाद उठाए गए हैं आप समझते हैं वो बेतर हैं यह बहुत सारे काम अभी होने वाले है एक तो उस वाकिय की मैं शहीत तरी मजम्मत करता हूँ और मुझे इस वाकिय इलम भी यहां के वैको कि मेरे पास कोई अख़बार या कोई ऐसा जराय नहीं है इंतहाई अफसोग सा वाकिया है एक जंगल का का गानून है यह अगर शहबास सब की हकुमत होती है 24 ट्रेट में फैसला है ता आफ जेल में आपको अख़बारात नहीं देते हैं नहीं वहां पे तो मुझे यहां असेम्बली आके इस बात का इलम आया कि यह वाकिया हुआ है और ऐसे प्रेसिडंट बनने चाहिए कि बेगनुआ लोगों को इस तरह शहीदन किया जिए उनका कतल याम ना हो आपके दोर में भी तो पलीस रिफॉर्म तो ना हो सकी और मसायल बड़े खराब थे गडबड़ थे आज एवान में भी सानया मॉरल टाउन की गूंज भी सुनाई दी तो इन मौज़वात पर क्या कहेंगे मालटाون के वाले सवसे जुरिशनल कमिशन बन गहा था और आज जो ऑपोजिशन का एक मुझ्टरका डिमांड थी वो जुवरीमंद की थी और उसके बाद फिसका तइयन करें कि कौन इसका खलब रहता है। और उसे मानेगी। देखे कि रिपोर्ट आती है और लोगों को सदा मिलती है तो जार है फिर तो उस पर इतमयान का जार है। नामालूम अफराद के खिलाफ F.I.R. का अंदराश? आप समझते हैं कि आपको लगता है कि किसी दौर में ऐसा भी होगा कि पुलीस रिफॉर्म हो सकती है और हो जाएंगी। पूछेंगी। अब वैसे मुझ से अगर पूछें तो ऐसे कौम हमें अपने रवाइये बहतर करने होंगे। मैं तो थोड़ा सा मयूसी का शिकार हूँ इस अवाले से कि हम इंफरादी तौर में हमारे एक्दमा ठीक नहीं है। यह बड़ा सोसक वाकिया और ऐसे वाकिया पहले भी पेश आते रहें। मैं अगरी करता हूँ आपसे लेकिन माल्टन का जो वाकिया था उसमें प्रॉपर कमिशन बना। कोट्स में केस चला। सुप्रीम कोड़ता केस पहुंचा। तो एक प्रसीजर तो आपको करना पड़ेगा कोट्स का। मैं आ गई हैं और कुछ अर्से तक और आ जाएंगे और जिनको तब्दीली का शौक था जो लोग तब्दीली लाने वाले थे जिनने उनको वोड़ दी हैं वो भी रियलाइस कर रहे हैं कि हो क्या रहा है। नहीं तो आप जब हवालात में रहेंगे, सैल में रहेंगे, बेगुना जेल काटेंगे, आपकी क्यादत जेल में होगी, आपका खांदन टार्गट होगा, आपका भाई जेल में होगा, तो कभी कभी तो अंदर दबी अवास बार आ जाएगी। रहे हैं, वो बीच सड़के, दिन दियाडे, चार आदमीों को कतल कर रहे हैं और उनकी F.I.R. जो है वो नामलूम हो रही है, कहते हैं वजीर आला साब भी और लावनिस्टर साब भी कि हमने मुल्जम राद से गरिफतार कर ली है, तो उनकी F.I.R. जो है वो नामलूम हो रह ही नहीं है, जो इनका अपना मतालबा होता था जब यह कंटेनर huटे थे जहां पर एक इसी बेगुना का खून बहे, तो इसी तरह समझो कि उसका खून हुड हूँ क्यों नहीं है, किस चीज़ का खौफ है किस चीज़ का खौफ है कि इसे निकल रहे हैं और लाइने लगी प्रोटोकोल की और लोगों को रोका जा रहा है। क्या हाल है क्या तरीका है कि सीम साथ ने तो और किया आज के उनका कैना था मीडिया से बात करते हुए कि कल तक पांच बज़ तक रिपोर्ट का इंदार किया जाए। पुलीस रिफॉर्म्स तो नूनलीक के दोर में भी ना हो सकी और अब भी नहीं हो पारी है। और आज तो इवान में आप बैठे थे तो यहां तो सानया माडल टाउन की बाज़ गश्ट भी सुनाई दी और बड़े हम मिनिस्टर कह रहे थे कि आप लोगों की जानीब से नून की जानीब से तो एफ़ यार तक नहीं काटी की थी बड़ी लेट। किसी एक वाके पर बात करने की बिजाए आप माजी को तलाश करना शुरू कर दे तो वो मसले का हल नहीं होता। इस वकर एक वाक्या हुआ है इसको फौरी हल करें। बहुत शुक्रेश्ट। मलक वईद साब मैं आपसे जाना चाहरा हूँ कि आज जब आप हकूमत पर तनकीद कर रहे थे तो वहां सानया मॉडल टाउन की बाज़श्ट भी आई। और मिनिस्टर साब की जाने से जो जिनका तालुक तरीक अनसाफ से है मियासलम इकबाल साब उन्होंने का कि आप लोगों ने तो एफ आई यार्स भी नहीं काटी थी अपने दोर में और हॉस्पिटल में मिलने तो दरकनार। तो आप अब तक सानिया साइवाल के जितने भी हकूमती एकडामाद हैं उनसे मुतमईन हैं। अब बिसमिल्यार्माद रहीम हकूमती एकडामाद जो है वो आपके सामने हैं कि जो फवाद चोधरी साहब हैं उनके आप बियानाद को देख लें या फियाद चुहान साब के बियानाद को देख लें और फिर लाव मिनिस्टर के बियानाद को देख लें और पिर सबसे हूँ कि क्योंकि हमारे काइद मियां अमदाश्वास साम ने उठके अपना फ्लोर ऑफ दा हाउस ये बात की कि मैं यहां पर हर्गीस अपना सियासी पॉइंट स्कुरिंग नहीं करना चाहता यह सियासी मामला नहीं है यह चार कीम्ती जाने जाय हुई है तो इस पर बिल्कुत स करके हमने फ्लोर ऑफ दा हाउस अपना बात की है आपकी बात तो अकुमन नहीं मानी ना नहीं बाद यह करते हैं लेकिन उसके बाद बिल्कुल हम चैहन से नहीं बैठेंगे यह पॉइंट स्कॉरिंग यह खुद हुद कर रही है और मरलटों के वाके को सामने रखके यह बा तो मरलटों पे F.I.R. कटी क्यों नहीं कटी दो बार G.I.T. बन चुकी हमने तो कुई तरह नहीं किया लेकिन कहने का मकसद है यह खेल कब तक खेला जाएगा और पलीस जब भी यह खेल के फारिग हो जाती है तो बाद में मामला तो उड़ते हैं तो हम यह कहते हैं कि यह की टैंक के तोर पर पंजाब पे लगाया लेकिन पुलीस रिफार्म्स अब तक यह च्छे माँ आदा साल गुजर चुका है और कोई पुलीस रिफार्म्स नहीं ला सके यह बात यह है कि इस तरह के जो वकूवे होते हैं वो आल उफ सड़न अपना जो है वो सामने आते हैं तो जो लोग इसके जिमेदार हैं उनको सदा मिननी चाहिए तो उनको भी उस वक्त जब मॉल्टोन का वाक्या हुआ था तब भी कोई उसमें शामल नहीं था और इनको भी यही कहना चाहिए था कि जो लोग जिमेदार हैं हमने किसी के तरफ उंगली नहीं उठाई हमने बिलकु चाहिए तो आपकी जानिव से हकुमत की जानिव से था नरेटिव था और आपकी जानिव से इस पर तीन-दो-ती दिन गर्मा सरदी चलती रही और फिर और दिया गया पुलीस को कि जाएं आप जाकर कर भाएं पिर रहनस नावलों ने कहा वहां से बारुदी मुआद निकला कि बिल्कुल इस पर इंसाफ होगा और जिडिशनी इंकौाइरी भी हुई और वहां पे भी कमेटी बनी वहां पे जेएटी भी बनी हमने कोई तराज नहीं किया आज हम यही कह रहे हैं कि हम किसी के ऊपर उंगली में उठाएंगे बलकि हम तो इंसाफ मांगेंगे जो भी जिम तो में अब हम पाया जा रहा है और इनके बेहानात आपस में मिलनी रहे और यह पहले ही फैसला कर चुके हैं कि वह दैसगर था ड्राइवर जो था अगर वह दैसगर था जैसे वह संडर कर रहे थे गाड़ी को साइड पे इन्होंने लगा दिया था और उनकी तरफ से किसी क मौद उनको मिला है तो फिर वह मौद उनका फोटेज के साथ उस जैवकुआ के ओपर वो शो करें अबाम को को बताएं कि यह हमने वहां से अपना उनका फोटेज के साथ जो हैं वह बरामत की है तो ठीक है जो इनका फैसला होगा तो हम भी मनौद तस्रीम करेंगे इंशाला बाज उग्यों को